Hello, welcome everyone. My name is Bhavani Singh from Resonance PCCP department. आज अपन बात करेंगे motions of Indian parliament. Indian parliament के अंदर कौन-कौन से मोशंस प्रोसीड होते हैं, जैसे अपने जो मानसून सेशन है वो चल रहा है, सो अपन देखेंगे जितने भी मोशंस होते हैं। सबसे पहले बेसिकली जानते हैं what is the definition of motion. Motion motion एक प्रपोजल होता है जिससे एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट उसके ओपिनियन एक्सप्रेस करता है, उसकी व्यूज एक्सप्रेस करता है। और डिस्कशन किस पे होता है? जनरल पब्लिक मैटर्स पे होता है जो इम्पोर्टेंस के होते हैं। कंसेंट चाहिए होती है आपकी उसके लिए प्रिसाइडिंग ऑफिसर की। लोकसभा के केस में स्पीकर होते हैं, राज्यसभा केस में चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन ऑफ राज्यसभा। और हाउस डिसाइड करता है जो वेरियस इश्यूज है जो मोशन के अंदर, क्या है उनको अडॉप्ट करना है या रिजेक्ट करना है, जो आइदर मिनिस्टर ने मूव किया है या फिर किसी प्राइवेट मेंबर ने मूव किया है। मिनिस्टर भी मूव कर सकते हैं या फिर कोई प्राइवेट मेंबर भी मूव कर सकता है। ओके, इतना ही याद रखना आपको मोशन के बारे में। अब देखते हैं अपन टाइप्स ऑफ मोशन। ये सबसे पहला टाइप है आपका सब्सटैंटिव मोशन, और ये इंडिपेंडेंट प्रपोजल होता है जो very very important public matter, important matter है, उनके लिए ये मोशन मूव किया जाता है। जैसे कि आप मान लो इम्पीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट का इम्पीचमेंट करना हो, या फिर आपको चीफ इलेक्शन कमिश्नर को अपने पद से हटाना हो, उसके लिए सब्सटैंटिव मोशन मूव किया जाता है। फिर होता है सब्स्टिट्यूट मोशन। जो सब्स्टिट्यूट मोशन होता है वो ओरिजिनल मोशन के सब्स्टिट्यूशन में प्रपोज किया जाता है, या फिर उसका क्या होता है अल्टरनेटिव। अगर ये अडॉप्ट कर लिया जाता है हाउस के द्वारा तो ओरिजिनल मोशन को क्या कर देगा, ये सुपरसीड कर देगा। ओके, आई होप सो ये क्लियर है। फिर आता है कट मोशन। कट मोशन जब भी अपन, अ, बात करते हैं, बजट की बात करते हैं, बजट जब आता है फरवरी में, उस टाइम आप न्यूज़पेपर में अक्सर कट मोशन इसके बारे में देखते हैं। ये बजटरी प्रोसेस के अंदर काम आता है। ये लोकसभा के अंदर एक तरीके की वीटो पावर, अगर ये कट मोशन पास हो जाता है, it lead to, leads to the defeat of government. एक तरीके का टूल है स्ट्रेंथ टेस्ट करने का, बजटरी प्रोसेस में होता है। अब अगर कट मोशन अडॉप्ट कर लिया जाता है हाउस के द्वारा तो गवर्नमेंट को क्या करना पड़ेगा, ऑब्लाइज है किसके अंदर, वो रिजाइन करेगी। और ये सिर्फ और सिर्फ कहाँ इंट्रोड्यूस होता है, लोकसभा के अंदर। ओके, ये याद रखना आपको, it can be moved in Lok Sabha only. Next आते हैं, उसके तीन टाइप होते हैं। सबसे पहला टाइप है आपका पॉलिसी कट मोशन, मतलब आपकी पूरी की पूरी पॉलिसी जो है उसी को अगर ख़त्म करना हो, जैसे आपका बजट जितना भी थाउजेंड करोड़ में होता है उसको एक तरीके से रुपी वन में लाना, रुपी वन में लाना मतलब पूरी की पूरी पॉलिसी को खारिज कर देना, ख़त्म कर देना डिमांड को। दूसरा होता है आपका इकोनॉमिक कट मोशन, जो इकोनॉमी के अंदर जो भी एक्सपेंडिचर है, मान लो किसी बजट के अंदर पचास करोड़ का किसी में खर्चा बताया गया है, अगर प्रपोज किया जाता है उसको फोर्टी करोड़ करना है कि दस करोड़ इसमें फालतू है, तो एक तरीके से ये इकोनॉमिक कट होता है कि जो एक स्पेसिफिक अमाउंट से ये, अ, अमाउंट रिड्यूस कर देना है। एक है टोकन कट मोशन, ये फालतू होता है, इसमें कुछ भी नहीं है कि किसी भी डिमांड को अगर कम करना है अराउंड सौ रुपये उसे कम कर दो। बजट में जो पैसा होता है वो थाउजेंड करोड़ में होता है, तो उसके अंदर hundred rupees two hundred rupees करने खत्म करने से कोई फर्क नहीं पड़ता। नेक्स्ट है आपका क्लोजर मोशन। ये मेंबर के द्वारा मूव किया जाता है, जो डिबेट है उसको खत्म करने के लिए, डिबेट को कट शॉर्ट करने के लिए, जो अगर हाउस में अप्रूव हो जाता है डिबेट को क्या कर दिया जाता है, रोक दिया जाता है, एंड मैटर को क्या वोट पे पुट टू द वोट, उस पर वोटिंग होती है। नेक्स्ट वोटिंग कैसे भी हो सकती है, साउंड के द्वारा या फिर डिजिटल बटन के द्वारा। अब ये चार टाइप का होता है, simple closure, closure, kangaroo and guillotine. Guillotine आपने फ्रेंच रिवोल्यूशन पढ़ा होगा तो आप जानते हैं, गियोटीन एक तरीके का इंस्ट्रूमेंट था जिसके द्वारा एक तरीके ऐसा होता था कुछ, यहाँ पे उसके एक आयरन या फिर लोहे की एक रोप के बंधी हुई एक, अ, हथियार होता था, एकदम शार्प होता था और किसी की डेथ के लिए उसको यूज़ किया जाता था गियोटीन करने के लिए। तो मतलब एक तरीके से हाथों हाथ किसी मैटर को अगर स्टॉप करना हो तो आपका क्या होता है, गियोटीन। जितनी भी अनडिस्कस पार्ट बचे हैं किसी भी रेजोल्यूशन के या फिर किसी बिल के, उनको उसी के साथ वोट में डाल दिया जाता है बिना डिस्कस किए, जितना, क्योंकि अब टाइम खत्म हो चुका है उसके लिए। सेकंड आपका है kangaroo closure. Only important clauses होते हैं वही डिबेट के लिए जाते हैं, और जो इंटरवीनिंग क्लोजेज हैं या बीच की क्लोजेज हैं उनको उसी के साथ पास मान लिया जाता है। और क्लोजर बाय कंपार्टमेंट, अगर मान लो कोई बिल बहुत बड़ा है तो उसको कंपार्टमेंट बाय कंपार्टमेंट या फिर क्लोज बाय क्लोज कमेंसमेंट के लिए डाला जाता है, before commencement of the debate. Debate के अंदर पूरा पूरा कवर किया जाता है और इंटायर पार्ट को वोट के लिए डाला जाता है। और एक आपका है सिंपल क्लोजर, मैटर को अगर सफिशिएंटली डिस्कस किया जा चुका है, अब बोलते हैं कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कि हाँ it is sufficiently discussed, now matter should be put to vote. ये थी आपकी क्लोजर। अब ये मोशन ऑफ थैंक्स, जब भी पार्लियामेंट का पहला सेशन होता है तो प्रेजेंट होते हैं जो आपकी जितनी भी गवर्नमेंट की पॉलिसीज हो चुकी हैं या फिर गवर्नमेंट अपकमिंग सेशन में जो पॉलिसी लेके आने वाली है उनके बारे में डिस्कशन किया जाता है। ये पहले सेशन के होता है, हर जनरल इलेक्शन के बाद, आम चुनाव के बाद, जैसे 2019 में अपना जनरल इलेक्शन हुआ था, जनरल इलेक्शन के बाद राष्ट्रपति इसको एड्रेस करते हैं। प्रेसिडेंट पॉलिसीज के बारे में मैंने बता दिया, बहुत, जितनी भी प्रीवियस ईयर के अंदर पॉलिसीज थी और इंसुइंग ईयर जो आने वाला ईयर है उसके अंदर क्या पॉलिसी है, ये दोनों हाउसेज में एड्रेस किया जाता है हाउस ऑफ पार्लियामेंट में मोशन ऑफ थैंक्स। और जैसे ही खत्म होता है उसके बाद उसको वोट पे पुट किया जाता है। और ये दोनों हाउसेस के अंदर पास होना चाहिए, एल्स गवर्नमेंट की क्या हो जाएगी, डिफीट हो जाएगी, मतलब government has to be resign. और मेंबर के पास, अब मेंबर जनरली इसको गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज करने के लिए या फिर गवर्नमेंट की आलोचना करने के लिए इसको यूज़ करते हैं लैप्सेस और फेलियर के लिए। नेक्स्ट है कॉलिंग अटेंशन मोशन। जब भी कोई भी ऐसा इंसिडेंट होता है, जैसे एक निर्भया इंसिडेंट हुआ था या फिर कोई टेररिस्ट अटैक हो गया या फिर कोई भी ऐसी इंसिडेंट हो गया जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है पब्लिक इंपॉर्टेंस के लिए, उसको पार्लियामेंट में डिस्कस किया जाता है। कोई मेंबर इस पर क्या करता है, कॉल द अटेंशन। और ये मतलब कहीं से लिया नहीं गया, ये इंडियन पार्लियामेंट की इनोवेशन है और ये आपके रूल्स ऑफ प्रोसीजर होते हैं ना, जो पार्लियामेंट के कंडक्ट ऑफ प्रोसीजर होता है उसके अंदर लिखा हुआ होता है।
नेक्स्ट नो कॉन्फिडेंस मोशन, अविश्वास प्रस्ताव, इसको थोड़ा डिटेल में देखेंगे अपन। आर्टिकल 75 जो अपना कहता है कि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है वो कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल होती है किसको, लोकसभा को। तो मींस मिनिस्ट्री जब तक ऑफिस में रह सकती है जब तक हाउस का उसके पास कॉन्फिडेंस है, और लोकसभा को जब भी नो कॉन्फिडेंस मोशन पास कर देंगे तो लोकसभा की जो council of minister, entire council of minister has to resign, और इसके अडॉप्शन के लिए कोई रीजन देना जरूरी नहीं होता। और ये इंटायर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के अगेंस्ट होती है, और इसको मूव करने के लिए आपको मिनिमम 50 मेंबर्स के सिग्नेचर चाहिए होते हैं, मिनिमम। ओके, अब हिस्ट्री देखते हैं नो कॉन्फिडेंस मोशन की। लोकसभा के अंदर आचार्य कृपलानी ने कांग्रेस गवर्नमेंट जो जवाहरलाल नेहरू की थी, सबसे पहले उसके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन मूव किया था 1963 में। ये कब किया था? 1962 वॉर में, जब इंडिया की डिफीट हो चुकी थी चाइना से इंडो चाइना वॉर में, उसके बाद जो लोगों में इनरेज था उसके लिए आचार्य कृपलानी ने ये मोशन मूव किया था। अब तक 30 से ज़्यादा नो, 30 के अराउंड नो कॉन्फिडेंस मोशन, अ, जो मूव किए जा चुके हैं। 15 जिनमें से किसके खिलाफ थे? मिसेस गांधी के खिलाफ थे, मिसेस इंदिरा गांधी के खिलाफ थे। और हिस्ट्री के अंदर एनडीए की जो गवर्नमेंट थी, श्री अटल बिहारी वाजपेयी का इसमें बहुत आइकॉनिक भाषण भी उन्होंने दिया था, जब सबने सुना होगा इसमें। सो उनकी फर्स्ट पहली गवर्नमेंट बनी जिन्होंने नो कॉन्फिडेंस मोशन के अंदर वो हार गए थे, डिफीट हुई थी। 1990 में जब वीपी सिंह ने मोशन ऑफ कॉन्फिडेंस भी होता है, एक मोशन ऑफ नो कॉन्फिडेंस होता है। मोशन ऑफ कॉन्फिडेंस सरकार खुद मूव करती है कि ये दिखाने के लिए हमारा जो दल है, हमारी जो पार्टी है वो भी, भी मेजोरिटी एंजॉय करती है, और स्पीकर ने इसको प्रायोरिटी दी थी और उसके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन भी आया था, उसके बजाय इसको प्रायोरिटी दी गई। और अविश्वास प्रस्ताव का प्रस्ताव का पूरा इतिहास है नो कॉन्फिडेंस मोशन का। इंदिरा गांधी के खिलाफ कितने आए, लाल बहादुर शास्त्री के खिलाफ कितने आए, पीवी नरसिम्हा राव के खिलाफ, मोरारजी देसाई, जवाहरलाल नेहरू, राजीव गांधी, अटल बिहारी वाजपेयी और नरेंद्र मोदी के खिलाफ। 2017 में I think so prime minister Modi के खिलाफ भी ये मोश-, ये नो, नो कॉन्फिडेंस मोशन आया था। अब होता है आपका सेंसर मोशन। सेंसर मोशन कुछ ज़्यादा खास नहीं है, अब तक जितने मोशन थे इंपॉर्टेंट मोशन अपन कवर कर चुके हैं, बट मोर और लेस ओके। जब भी सेंसर मोशन लाना हो पार्लियामेंट के अंदर तो आपको उसके लिए क्या बताने पड़ते हैं, स्पेसिफिक रीजन बताने पड़ते हैं। पूरी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के खिलाफ भी यूज़ किया जा सकता है उसको, ग्रुप ऑफ मिनिस्टर और इंडिविजुअल मिनिस्टर के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। जब ये पास हो जाता है तो ये सेंसर करता है पर्टिकुलर जो स्पेसिफिक एक्शंस है या फिर पॉलिसीज है उनको सेंसर करने का काम होता है। इवन जब भी पास हो भी जाए तब ये मतलब नहीं है कि मिनिस्टर को रिजाइन करना पड़ेगा, रिजाइन नहीं करना पड़ेगा, उस पॉलिसी के चेंजेस के लिए होते हैं ये सेंसर मोशन। ये इंपॉर्टेंट सबसे, सेंसर मोशन और नो कॉन्फिडेंस मोशन ये सिर्फ और सिर्फ किसमें इंट्रोड्यूस किया जा सकते हैं, लोकसभा के अंदर इंट्रोड्यूस किया जा सकते हैं। नेक्स्ट है एडजर्नमेंट मोशन, ये उनसे डिफरेंट है। जो एक एडजर्नमेंट पढ़ते हैं, एडजर्नमेंट साइने डाई, और जो उनसे ये डिफरेंट है। एडजर्नमेंट के अंदर होगा कि हाउस की अटेंशन किसी भी स्पेसिफिक मैटर जो पब्लिक इंपॉर्टेंस का है उसके लिए अगर हाउस को जो कार्रवाई चली थी उसको स्थगित करके नया मोशन इनिशिएट किया जाता है। फिर मिनिमम 50 मेंबर चाहिए उसको सपोर्ट के लिए, और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिवाइस होता है नॉर्मल बिजनेस हाउस के जब डिसरप्टेड होते हैं उस टाइम इसको यूज़ किया जाता है। ये भी सिर्फ लोकसभा में इंट्रोड्यूस किया जाता है। एडजस्टमेंट मोशन की स्पेसिफिक कंडीशन लिखी हुई है, किन इंपॉर्टेंट कंडीशन में ये यूज़ किया जाएगा। ये अर्जेंट और पब्लिक इंपॉर्टेंस मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। और जो सेम सेशन में मैटर डिस्कस नहीं होना चाहिए, किसी भी कोर्ट के अंदर ये मैटर पेंडिंग नहीं होना चाहिए, और जो प्रिविलेज मोशंस होते हैं, पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस जो होती है मेंबर्स की, उसके लिए भी ये उसका पार्ट भी नहीं होना चाहिए। अब आता है आपका रेजोल्यूशन। रेजोल्यूशन मोशन से थोड़ा डिफरेंट है, आगे देखेंगे कैसे डिफरेंट है। प्राइवेट मेंबर रेजोल्यूशन होता है, प्राइवेट मेंबर इसको जो अल्टरनेट फ्राइडेज और आफ्टरनून सिटिंग है उसमें ही इसको डिस्कस कर सकता है। गवर्नमेंट के रेजोल्यूशन है, मिनिस्टर कोई भी any day Monday to Thursday के बीच में कभी भी गवर्नमेंट का कोई मिनिस्टर एक रेजोल्यूशन ला सकता है। स्टैचुरी रेजोल्यूशन मतलब ये किससे रिलेटेड होगा, लॉ से या फिर कॉन्स्टिट्यूशन से। प्राइवेट मेंबर और मिनिस्टर ये भी इसको टेबल कर सकते हैं, ये कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजन और किसी एक्ट के लिए होता है। Okay, this is all about motions and resolution. और रेजोल्यूशन के बारे में कुछ चीज़ें थी कि all resolution are motion. Okay, I hope so कि आपको मोशंस ऑफ पार्लियामेंट जितने भी हैं आप सारे मोशन के बारे में जानते हैं। अगर पार्लियामेंट का कोई भी सेशन देखेंगे तो you should know which type of motion is tabled in the parliament. Thank you very much.